देखिए ये जो सिस्टम है ना, ये पूरी तरह से आप लोग एक काम करना है कि नेक्स्ट वीक आप लोगों को अप्लाई करना है। जैसे लास्ट वीक हमने आपको एक सिस्टम बताया था ना, पूरी तरह से उसके अंदर क्या टाइम फ्रेम होगा, किस तरह से काम करें, सारी चीज़ें आपको मालूम। अभी जिस सिस्टम के ऊपर हम लोग बात करेंगे, एक तरह से नेक्स्ट वीक आपके लिए होगा वॉल्यूम्स के ऊपर प्रैक्टिस करने का। एक्चुअली जब हमको देखना होगा कि वॉल्यूम्स किस तरह से वर्क कर रही हैं, कैसे हमें इसके ऊपर प्रैक्टिस करनी है, ये आपका काम होगा नेक्स्ट वीक के लिए पूरा, समझ रहे हैं। प्राइसेस के कुछ फॉर्मेशन हम बताएंगे अभी और वॉल्यूम्स, इन दो को हम लोग देखेंगे। ये मान के चलिए कि इस फॉर्मेशन की प्रैक्टिस अगर आप सही से कर देते हो, इस फॉर्मेशन को अप्लाई करने में अगर आपने कोई गलती नहीं किया, और जो सिस्टम अभी हम बताएंगे ना एज इट इज सेम वैसे ही वैसे का वैसा अगर आप प्रैक्टिस करोगे ना, बहुत हेल्प मिलेगी इससे आपको, इतनी ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको। वॉल्यूम्स को थोड़ा सा रीड करना आएगा, आपको प्राइस को रीड करने में थोड़ी सी आसानी होगी। सबसे पहले इसमें देखेंगे हम लोग प्राइस, चाहे जितना भी हम लोग इंडिकेटर देख लें, indicator, volume, Bollinger band, R S I, जितने भी इंडिकेटर्स हैं, मूविंग एवरेज है, वी वेब, कोई भी कुछ भी देख लो, लास्ट में आकर के ट्रेड हम प्राइस को ही करेंगे, क्योंकि और किसी चीज़ को तो ट्रेड कर नहीं सकते। बाकी सभी साधन बनते हैं, एक तरह से हेल्प करते हैं प्राइस को रीड करने के लिए। हमें लगता है कि प्राइस को रीड करने के लिए बाकी के जितने भी टूल्स हैं ना, ये मदद करते हैं प्राइस को ट्रेड करने के लिए, लेकिन ट्रेड किसको करना है? प्राइस को। तो मैंडेटरी क्या है, सबसे ऊपर में क्या होगा, बेसिक चीज क्या होगी, सबसे इंपॉर्टेंट प्राइस। प्राइस को रीड करना आना चाहिए। इसके प्राइस के अलावा जो भी एलिमेंट आपको मिल रहे हैं, इवन volume हो, कोई इंडिकेटर हो, किसी भी तरह का इंडिकेटर, हजारों इंडिकेटर हैं, अगर हम trading व्यू को ओपन कर देना, आप कुछ भी डाल दो ना, वहां पर हर एक चीज का अपना एक इंडिकेटर मिल जाएगा। बाकी प्राइस को छोड़ करके कुछ भी जो आप देख रहे हो ना, वो एक तरह से हेल्प करता है प्राइस को समझने में। समझना किसको है? प्राइस को। इसलिए फोकस किसके ऊपर रखना है? प्राइस के ऊपर। जब इसी चीज को आप रियल मार्केट के अंदर अप्लाई करोगे ना, तो आपको लगेगा कि मार्केट में हम लोग क्या करते हैं, एक्चुअल ट्रेडर जो नया ट्रेडर आता है वो क्या करता है ना, प्राइस को छोड़ करके बाकी चीजों के ऊपर इतना फोकस करता है, उसको लगता है कि प्राइस कुछ होता ही नहीं, प्राइस से तो सिर्फ हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं बस, वो कुछ होता है 200 300 कुछ चल रहा है ना, वहीं पर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, बाकी सारा काम तो इंडिकेटर करने, वो लाल हरी लाइट जल रही है, पीली लाइट जल रही है, वो नारंगी कलर का क्रॉस ओवर हो रहा है ना, ये सारी चीजें वही है। मतलब हम लोग जो इंपॉर्टेंट बना दिया वो इंडिकेटर को बना दिया, एक टूल को इंपॉर्टेंट बना दिया, जबकि यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है? प्राइस। प्राइस को समझ, कितने परफेक्शन, कितनी समझदारी और कितनी आसानी से नहीं बोलेंगे, क्योंकि प्राइस को समझना आसान नहीं है, लेकिन हाँ आसान बनाया जा सकता है डे बाय डे अगर हम लोग इसकी प्रैक्टिस कंटिन्यू रखें तो। इतनी चीजें स्टार्ट करने से पहले बताना जरूरी था, इसलिए क्योंकि मालूम हो कि जरूरी क्या है। जब हम लोग प्राइस को रीड करेंगे तो इसके अपने अपने तरीके होंगे, कई सारे मेथड्स हैं जिससे हम लोग प्राइस को रीड करेंगे। उसी में से एक मेथड ये है, बहुत छोटा सा मेथड है, लेकिन इंप्लीमेंट करोगे ना तो बहुत हेल्प मिलेगी इससे आपको। बाकी जो भी हमने बताया ना, मेन सिलेबस जो आपको होगा, मेन कॉन्सेप्ट्स जो होंगे, वो मे बी चांस है कल या फिर नेक्स्ट वीक देखेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है हमको, कल या फिर नेक्स्ट वीक हम आप लोगों को धीरे धीरे करके शेयर करेंगे। इसको देखिए जो चीज़ अभी हम बता रहे हैं, <clears throat> प्राइस। अब जब हमें प्राइस को रीड करना है, प्राइस को रीड करने के लिए हमेशा हम लोग दो टाइम फ्रेम का यूज करेंगे। एक होगा मेरा हायर टाइम फ्रेम, एक होगा अब ये मेरा हायर टाइम फ्रेम कुछ भी हो सकता है आपके सिस्टम्स के अकॉर्डिंग, लोअर टाइम फ्रेम कुछ भी हो सकता है आपके सिस्टम के अकॉर्डिंग। आज के लिए हम जो अपना टाइम फ्रेम रख रहे हैं हायर टाइम फ्रेम के लिए जो सिलेक्ट कर रहे हैं वो है मेरा one hour. Day time frame पर जाने से पहले उसके नीचे की जितने हायर टाइम फ्रेम है ना, इसके ऊपर की प्रैक्टिस है ये। अचानक से हम आपको डे टाइम फ्रेम पर लेकर के नहीं चले जाएंगे। ऐसा ना मन में सोचना कि यार खुद तो डे टाइम फ्रेम से कर रहे हैं, हमें आवरली से कर रहे हैं, ये क्या हो गया। हाँ, जब हम लोग एक स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं ना, तो फर्स्ट स्टेप क्या होगा, second, third, four, five, six क्या होगा, एक तरह से ये फर्स्ट स्टेप है। डे टाइम फ्रेम पर जाने से पहले उससे पहले की जो टाइम फ्रेम है ना, इसको थोड़ा सा अभ्यास करने की जरूरत है। पहले हम यही करते थे कि डे टाइम ही पढ़ाते, डे टाइम फ्रेम ही पढ़ाते, आवरली और two hour, three hour, four hour, ये सब नहीं, सीधे डे टाइम फ्रेम। लेकिन वही है कि धीरे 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 जब हम लोग कुछ काम करते जाते हैं ना, तो कुछ कुछ एक्सपीरियंस आता जाता है। हमें अब ऐसा लग रहा है कि डे टाइम फ्रेम को पढ़ाने से पहले आप आवरली को समझो, हेल्प मिलेगी। अब लोअर टाइम फ्रेम पर आएंगे तो हम फाइव मिनट्स पर आएंगे। क्लियर, ये हो गया वन आवर। और अब बात आती है वॉल्यूम्स। वॉल्यूम्स के लिए जिस टाइम फ्रेम का हम लोग यूज करेंगे वो है वन आवर का, ये हुई volume. अब बात करते हैं volume के स्ट्रक्चर। volume स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए। अच्छा, volume स्ट्रक्चर की जरूरत ही क्यों पड़ती है, ये चीज समझिए। क्या क्या जरूरी है volume स्ट्रक्चर की? विदाउट volume स्ट्रक्चर काम नहीं चलेगा क्या? जब हम लोग मार्केट में आए हैं, कोई भी सिस्टम, कोई भी strategy, इनसे सबसे पहले हमें जरूरत पड़ती है सिस्टम्स को फिक्स करने की, मतलब फिक्स चीजों की। सिस्टम भी अगर हम डेवलप करते चले जा रहे हैं और मेरा सिस्टम फिक्स नहीं है तो प्रॉब्लम है, वरना आज आपका सिस्टम दूसरा है, कल दूसरा है, परसों किसी दूसरी स्टडी से आप ट्रेड करो, फिर किसी दूसरी स्टडी से ट्रेड करो। यहाँ पर फर्क क्या आ जाता है कि सिस्टम तो आपके पास है लेकिन वो फिक्स नहीं है। तो सबसे पहली चीज volume स्ट्रक्चर, हम जिस सिस्टम से ट्रेड करना चाह रहे हैं वहां के कुछ फिक्स्ड रूल हैं। ये जो सिस्टम है इसका मतलब ये नहीं कि बाकी के जो सिस्टम है वो फेल है, नहीं। एक समय में जब हम लोग ट्रेड कर रहे हैं तो हमारा जो फोकस होगा वो सिर्फ और सिर्फ एक ही सिस्टम पर होगा। उस वक्त ये नहीं है कि आप एक्सवीआरएल से भी ट्रेड कर रहे हो, आप डे टाइम फ्रेम के लेवल से भी ट्रेड कर रहे हो, नहीं। जब इस सिस्टम से आप ट्रेड करो तो फिर आप इसी से ट्रेड करोगे, volume स्ट्रक्चर। समझ में आ रहा है ना? ये फिक्स्ड है। टोटल वॉल्यूम्स इसमें कितनी होंगी इस पूरे स्ट्रक्चर के दौरान? फोर, इससे ज्यादा नहीं, इससे कम नहीं। हम यहाँ पर सिर्फ फोर वॉल्यूम्स को लेंगे, तो इसके पीछे का अपना लॉजिक, फोर वॉल्यूम्स लेंगे। नॉर्मली मेरी मार्केट चल रही है, वॉल्यूम्स आ रही हैं इसकी, नॉर्मल मार्केट है। वहीं पर हम ये देख रहे हैं कि ये वाला जो स्ट्रक्चर मेरा बन रहा है, ये जो चार वॉल्यूम्स हम आपको बता रहे हैं कि होनी चाहिए, किस तरह के मूवमेंट को हम लोग मार्केट में देख रहे हैं। मतलब मूवमेंट तो होता चला जा रहा है, ठीक है, जितना जैसा ही मूवमेंट हो रहा है हमारे किसी काम का नहीं है। हमें कुछ फिक्स चीजें देखनी जो अभी हम आपको बता रहे हैं, इन चार वॉल्यूम्स को देखना है। इस तरह के स्ट्रक्चर को, इस तरह के प्राइस के एक्शन का, volume के एक्शन का हमें वेट कर, इस तरह का एक्शन जब होगा ना तो मेरी हिट लिस्ट में ये आ जाएगा। इसके बाद से हमारा काम शुरू होगा इसके ऊपर। टाइम फ्रेम वन आवर का ही है यहाँ पर, टाइम फ्रेम वन आवर, ठीक है। One two three सबसे पहला ही है, ये सबसे पहली चीज़ है। इसके बाद में देखिए और किस तरह की हो सकती है। वन टू थ्री फोर, एक तो ये, इसके बाद में अब कलर चेंज, बट एक्शन एक ही तरह का, एक दो तीन चार, सारी की सारी गिरते हुए क्रम में है। इसके बाद में एक दो तीन, फोर्थ, एक दो तीन, इस तरह से हमारे पास सबसे पहला एक सिस्टम ये वाला हो गया, दूसरा, तीसरा और ये चौथा, ये चार सिस्टम हो गए, चार volume के स्ट्रक्चर हो गए। और बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आप किसी भी टाइम फ्रेम, जैसे कि यहाँ पर हम तो फिक्स करें ना कि वन आवर टाइम फ्रेम पर हमें देखना है, इसके अलावा आप किसी भी टाइम फ्रेम पर ये देख लो जा करके, ये दो तो स्ट्रांग हैं ही, बाकी ये जो दो चीजें इंपॉर्टेंट है ना, ये जो दो स्ट्रक्चर बनते हैं ये और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं आपको। दो बुलिश बियरिश, बुलिश बेरिश, लेकिन हो क्या रहा है ना, प्राइस हमारा लगातार गिरता चला जा रहा है, लगातार गिर रहा है। इस वाली फॉर्मेशन में प्राइसेस के हमेशा आपको, ये मेरा हाई है, इस केस में हम हाईज और लोज दोनों चीजें लेकर के चलते हैं, मतलब प्राइस का जो हाई होगा और जो लो होगा, यहाँ पर भी हाई और लो दोनों ही लेंगे। ऐसा नहीं कि सिर्फ हमने जो हाई लिख दिया है आप हाई को ही मार्क करोगे, आप लो को भी लोगे। और ये जो हमने लो लिखा हुआ है ना, सिर्फ ऐसा नहीं कि आप लो को ही लोगे, आप हाई को भी लोगे। बाकी जितनी फॉर्मेशन, ये चार की चार फॉर्मेशन है, high important, low important, high important, यहाँ पर भी मेरे लिए हाई और लो, ये दो चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्लियर है? एक एक चीज दिमाग में बैठाते चलिएगा। अभी चार्ट पर चलेंगे तो चार्ट पे, चार्ट पे और अच्छी तरह से समझेंगे इसको। ये पूरी तरह से हमारा बेरिश मूव है, बुलिश। अच्छा ये क्या है, बुलिश क्या हुआ? प्राइस तो हमारा लगातार गिर ही ना, ना वॉल्यूम्स तो गिर ही रही ना, तो बुलिश क्या हुआ? और यहाँ पर भी हमारी वॉल्यूम्स गिर रही है तो इसमें बेरिश क्या हो गया? हाँ गिर रही तो बेरिश बोल सकते हैं, लेकिन वॉल्यूम्स हमारी गिर रही हैं तो ये तो बेरिश होना चाहिए, ये बुलिश क्यों हो गया? आता नहीं तो सवाल आएगा ना कि बुलिश कैसे हो गया। देखिए सिंपली जो यहाँ पर हम लोग लेकर के चल रहे हैं वो प्राइस को लेकर के चल रहे हैं, और यहाँ पर जो प्राइजेस की कैंडल बनेगी, क्योंकि volume मेरी ग्रीन में है तो जो हमारा प्राइस है ना ये भी मेरा ग्रीन में होगा, और ग्रीन में प्राइस है का मतलब कि ओपनिंग नीचे हुई है और क्लोजिंग अपसाइड की तरफ हुई है। जिस भी कैंडल की ओपनिंग नीचे क्लोजिंग अपसाइड की तरफ, वो कैंडल मेरी बुलिश कैंडल, इसलिए हम इस मूवमेंट को बुलिश मूवमेंट बोलते हैं। ये वाला जो मूवमेंट है अपना, चलो बुलिश मूवमेंट। यहाँ पर हाफ हाफ बुलिश भी है और सेम चीज हमारा इस केस में भी हम काउंट करेंगे, ठीक है ना। ये हो गया, इसको इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा आप लोग, दोनों तरह के मूवमेंट्स हो गए। ओके, अब ये तो हो गए चार स्ट्रक्चर मेरे पास, एक एक करके चारों स्ट्रक्चर को समझेंगे और चारों के एक एक एग्जांपल लेंगे हम लोग अभी। सबसे पहला वन, आइडियल कंडीशन के प्राइस के मूवमेंट्स एक दो तीन इस तरह के होंगे। ये आइडियल कंडीशन है। आइडियल कंडीशन कंडीशन हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इस तरह का मूव अगर होता है तो अच्छा रहेगा, लेकिन जब आप रियल मार्केट में देखने जाओगे तो आपको मूव किस तरह के मिल सकते हैं, ऐसे मूव मिल सकते हैं, इस तरह ऐसे बड़े बड़े रिजेक्शन भी आपको देखने को मिलेंगे। ऐसा नहीं कि जब इस तरह के मूवमेंट होते हैं तो हम उसको मार्क नहीं करेंगे, मार्क करेंगे, लेकिन जो आइडियल कंडीशन है, आइडियल कंडीशंस लाइक जो अभी हमने इससे पहले ड्रॉ किया, एक ये हो गया और ये देखिए दोनों में फर्क देख रहे हैं ना, कितना बड़ा फर्क, ये कितना साफ है और ये किस तरह का है। तो जितनी अच्छी ड्राइंग बन रही है अपने हो नहीं सकता, मतलब ये जरूरी नहीं है कि जब हम मार्केट में देखने जाए तो वैसी कंडीशन हमको देखने को मिले, लेकिन ये आइडियल कंडीशन होती हैं ये वाले मूवमेंट, ठीक है, ये हो गया। अब इस केस में मेरे लिए अभी जो हमने बताया high and low, high ये बन गया। अब सेकंड one two three one two three है ना? यहाँ भी मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट हो गया लो हाई और टाइम फ्रेम वन ठीक है? ये हो गया पूरा। और इसके बाद के ये थोड़े से स्ट्रांग होंगे आप। वन टू वन लो खत्म। हाँ क्लियर है। अब देखिए, ये जितनी भी हमने ड्राइंग की ना, समय लगता है थोड़ा सा ड्राइंग करने में। अब अब सिंपल सी चीज़ें, ये जो हमने ड्राइंग की, इससे थोड़ा सा समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपली दिमाग में छप गया होगा कि यहाँ पर सीधे प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ़ गिर रहा है, यहाँ पर भी जो volume है डाउन साइड की तरफ़ गिर रही है। प्राइस मेरा अप मूव में है, एक आइडियल कंडीशन में यहाँ पर ड्रॉ कर दी थी आपके लिए, और जिस तरह से प्राइस मूव करेगा, जैसा मार्केट कर सकती है, कुछ आगे पीछे भी कैंडल्स बन सकती है, तो वो सिंपल सी इतनी चीज याद रखेगा कि जो हमारे दिमाग में ये होना चाहिए, जो चीज हम ढूंढना चाह रहे हैं वो कुछ कुछ इस तरह की दिख, और ये चारों ही फॉर्मेशंस बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और बहुत स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस बना करके हमारे लिए दे देती है। चार वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर्स हैं और volume बेस के थ्रू यहाँ पर हम लोग प्राइस को जस्टिफाई करते हैं, प्राइस को आइडेंटिफाई, प्राइस का लेवल जो है उसको आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। किसी भी लेवल से अगर हमको ट्रेड करना है तो जरूरत होती है हमको एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और रेजिस्टेंस पॉइंट। रेजिस्टेंस भी चाहिए और सपोर्ट भी चाहिए, बिकॉज ऐसा तो नहीं है कि हमने मार्केट को यहाँ पर वो रन हो रही है और जो हमारी, हमारे जो लेवल्स हैं वो ये वाले हैं और ये वाले हैं। हमें अब क्योंकि लेवल्स के बारे में हमको जानकारी है नहीं ना, तो प्राइस यहाँ पर टर्न हो रहा है, बस मन हुआ रेड कैंडल देखी यहाँ से शॉर्ट मार दिया, प्राइस थोड़ा सा नीचे गया और फिर अब मैं जाकर के इसने स्टॉप लॉस खा लिया, है ना। प्राइस यहाँ पर मेरा हो रहा है, बस हमने इसके अंदर ग्रीन कैंडल देखी तो अब बाई कर लिया, प्राइस अप में गया थोड़ी देर के लिए और फिर से स्टॉप लॉस खा लिया, ये होगा। बट जब हमको मालूम होगा ना कि मेरे जो लेवल्स हैं वो ये वाले हाइज और लोज जो हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है वो इनके पास से करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, फिर हमें जरूरत पड़ेगी इनकी सबकी। ये टूल्स हैं, ये छोटे छोटे टूल्स हैं। अभी क्या है, वन आवर का टाइम फ्रेम है, वन आवर के टाइम फ्रेम को ही हम आपको बताएंगे और फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर किस तरह से उसको देखना है, फॉर्मेशंस वगैरह जितनी होंगी ये कल की क्लास में आपको बताएंगे, है ना। अभी सिर्फ वन आवर को समझने की कोशिश की जाए कि इस लेवल पर हमको आना है, इन लेवल्स को आइडेंटिफाई करना है। प्राइस जैसे ही हमको हमारे इस लेवल पर दिखेगा ना, प्राइजेस के अंदर हमें अगर कोई एक्टिविटी करनी है तो प्राइस का हमारे इस लेवल पर होना जरूरी है। प्राइस अगर यहाँ कहीं ट्रेवल कर रहा है तो उसको करने दीजिए जो कुछ है ना। इसमें बहुत सारी चीजें आती है, जैसे स्टॉक सिलेक्शन आएगा, आपका trend को किस तरह से आइडेंटिफाई करना है, धीरे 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 करके आगे चल के आपको सारी चीजें पता चलेंगी। आपकी एंट्री कंफर्मेशन क्या है, स्टॉप लॉस के कंफर्मेशन क्या है, टारगेट्स के कंफर्मेशन क्या है, है ना। सेक्टोरियल एनालिसिस किस तरह से की जाती है, निफ्टी की एनालिसिस कैसे की जाएगी। कोई भी एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले इतने सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको क्लियर करना होगा, जिसमें से बस ये मान के चलिए कि सौ पॉइंट है तो ये आपका दो पॉइंट है जो अभी हम आपको बता, केवल वन आवर के टाइम फ्रेम पर ये फॉर्मेशन आपको देखनी बहुत हेल्प आपकी करेंगे। तो सिंपल सी चीज है, हमें हमारे लेवल्स का वेट करना और जैसे ही प्राइस हमारा हमारे लेवल पर आएगा लोअर टाइम फ्रेम के अंदर, ये वाली जो मार्किंग्स हमारी ये हाई टाइम फ्रेम की है, फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर जाएंगे और हमारे लेवल्स पर आने का हम प्राइस का वेट, और यहाँ से आगे की सारी एक्टिविटी आपकी स्टार्ट। समझ में आ रहा है? सिर्फ इतना सा काम करना। आई होप इतनी पूरी सी चीज आपको क्लियर हुई हो। अब ये जो सिस्टम है, वन सेकेंड, नहीं, हम उसको कंप्लीट करने के बाद से फोर फोर लाइन्स का। फोर लाइन trading strategy हम लोग फोर लाइन trading strategy जितने भी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, जो भी होगा, आप हायर या फिर लोअर टाइम फ्रेम को जैसे भी रीड करना, अगर आपका स्ट्रक्चर ये है तो फोर लाइन trading strategy के अंदर आ जाएगा। ये चारों की चारों फोर लाइन trading strategy के अंदर आती है। अब कोई एक चार्ट ओपन कर लेते हैं, डॉक्टर रेड्डी है, वन आवर का टाइम फ्रेम, प्राइस को देखेंगे नहीं, हमें सिर्फ हमारी वॉल्यूम्स के स्ट्रक्चर जरूरी नहीं है कि ये हमें आज में ही हो, मतलब अगर आज हम ये देखने के लिए बैठ जाएंगे ना कि आज ही आज में हमको चाहिए सारी चीजें, तो चार घंटे तो आपको निकल गए इसी। बहुत ज्यादा हमें ये लेवल्स अपने प्री डिफाइंड रखने होंगे, पहले से डिफाइन करके रखने होंगे। यहाँ पर देखिए फोर्थ फॉर्मेशन मिल रही ना यहाँ पर हम लोग फोर लाइन के अकॉर्डिंग हमारी यहाँ पर बुलिश बुलिश बियरिश बियरिश, लेकिन कंडीशंस क्या है कि जितनी भी वॉल्यूम्स होंगी ना सारी की सारी मेरे गिरते हुए क्रम में होनी चाहिए। इसके पीछे का लॉजिक क्या है ये भी समझिए। यहाँ पर एक नॉर्मल बायर या फिर सेलर मेरा एक्टिव हुआ है ना, इसके बाद में फिर से यहाँ पर हमारा सेलर एक्टिव हुआ या बायर एक्टिव हुआ, बट बायर होने के बावजूद भी यहाँ पर जो क्वांटिटीज है ना, यानी कि जो इंटरेस्ट है वो कम है, क्वांटिटीज कम है, सेलिंग हुई वो भी कम, और यहाँ पर भी जो सेलिंग हुई वो भी कम। भले ही बायर और सेलर यहाँ पर आ रहे बट इंटरेस्ट कम होता चला जा रहा है, लगातार इंटरेस्ट कम हो रहा है। हम इस लो इंटरेस्ट के एरियाज को मार्क करना चाहते हैं। ऐसा क्या हो सकता है यहाँ पर कि लगातार चार घंटे तक यहाँ पर इंटरेस्ट लो ही रहा है। सब इन चार कैंडल्स में जो भी हमारे Traders हैं, investors हैं, यहाँ पर अपना इंटरेस्ट कम शो कर रहे हैं, मतलब कुछ ना कुछ तो यहाँ पर हो रहा है। इस प्राइस पर या तो किसी को सामान चाहिए नहीं, जो भी माल उठाना चाह रहे हैं उसको इस रेट पर नहीं चाहिए, या तो ये यहाँ से महंगा हो सकता है या तो यहाँ से सस्ता हो सकता है। लेकिन एक पॉइंट हम ऐसा पकड़ पा रहे हैं कि जो मार्क करने वाला, ये चार की चारों कैंडल्स हमें मार्क करनी है। हमें नहीं मालूम है, देखिए प्राइस को भी नहीं देखा हमने, लेकिन मूवमेंट आपको यहाँ पर जरूर होते हुए दिखेंगे। सिंपली अभी हमने क्या कहा, हाइज मार्क करना है और lows mark, highest high lowest low, कुछ नहीं, सब छोड़ दीजिए, हाईएस्ट हाई और लोवेस्ट लो। और सिंपली अभी एक चीज जो हमने आपसे बोली है कि हम लोग डे टाइम फ्रेम को देख रहे हैं अभी, मतलब हायर टाइम फ्रेम को देख रहे हैं, डे डे टाइम फ्रेम नहीं, हायर टाइम फ्रेम को देख रहे हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर किस तरह से क्या कंफर्मेशन है ये कल की क्लास में आपको हम बताएंगे, आज नहीं बताएंगे। आज सिर्फ इतना समझ लो कि ये वाले जो अपने पॉइंट्स होंगे ना, ये वाले जो अपने लेवल्स होंगे, हमारे एक्शंस के लेवल यही होंगे। हमें या बाइंग करनी है फिर सेलिंग करनी है, यहीं से करनी है। अच्छा बाइंग कैसे करनी है, प्राइस अगर हमारा हमारे इस लेवल से ऊपर में है, नीचे में है, रेजिस्टेंस पर है, शॉर्ट, तो छोटी छोटी कंफर्मेशन है, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे हम। अभी के लिए आप इतना देखिए, ये ट्रेड हमारी लेवल पर नौ बजकर पंद्रह मिनट पर आया है, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई, फिर पूरे सेशन में नहीं आया है। अभी तक जो मेरे लिए लेवल इंपॉर्टेंट है वो यही वाला level, same level four three seven five का लेवल ही मेरे लिए इंपॉर्टेंट होगा। अब दो कंडीशंस बनेगी, या तो यहाँ से आपको अपने एंट्री के कंफर्मेशंस मिलेंगे या फिर प्राइस आएगा डायरेक्ट गिर जाएगा नीचे की तरफ। आपको जो प्राइस यहाँ से रिजेक्शंस लेगा, ले सकता है, तो मे भी हो सकता है कि यहाँ पर जाए उसके अंदर से आपको रिजेक्शंस देखने को मिल जाए। ट्वेंटी फिफ्थ को देखिए क्या हो, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई, यहाँ पर अच्छा है, अच्छे ट्रेड कंफर्मेशन है, ये समझ रहे हैं। कोई भी ट्रेड अगर हमें एग्जीक्यूट करना है तो सिंपल से एक चीज जो हम बोलते हैं, देखिए अगर आपको शॉर्ट मारना है ना तो बेरिश मूव देखिए, ये तो एक मदर कैंडल हमको दिख रही है, बहुत simple mother candle. Mother candle से वैसे ट्रेड करना नहीं है आप लोगों को, हाँ मदर कैंडल आदित्य, मदर कैंडल से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब इससे भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग चीजें हैं जो हम बताएंगे आपको अभी, क्योंकि अभी हमने कहा ना कि लोअर टाइम फ्रेम पर जो कंफर्मेशन आज नहीं बताएंगे, कल के दिन बताएंगे। सिंपल सी चीज अभी मैं आपको एक छोटी सी चीज भी, अगर कॉमन चीज जो मार्केट में बहुत ज्यादा ही चल, सभी लोग देखते हैं जिसको मदर कैंडल है, हमारे लेवल्स के पास में कंफर्मेशन लीजिए, प्राइस जैसे ही डाउन साइड की तरफ क्लोज होगा आप शॉर्ट मार देना है, मार सकते हो। अपने अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाना है और अपने ही अकॉर्डिंग टारगेट्स को लगाना है। अभी डे टाइम फ्रेम यानी कि हायर टाइम फ्रेम का जो लेवल होगा ना, हम सिर्फ उसको देखने की कोशिश कर रहे हैं, उसको पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अगेन जब मार्केट हमारी हमारे उस लेवल पर आएगी तब हमें यहाँ से देखना होगा क्या एक्टिविटी मार्केट यहाँ से, हमें बाइंग करनी है या सेलिंग करनी है। अब लास्ट ट्रेडिंग सेशन जो था ये भी देखना है ना। अब ऐसा तो नहीं है कि प्राइस जैसे ही यहाँ पर मेरा जैसे ही आया हम यहाँ पर बाइंग और सेलिंग करें, नहीं। ओवरऑल उस दिन की मूवमेंट क्या रही है, प्राइस हमारा नौ बजकर पंद्रह मिनट पर यहाँ पर हमारी रेंज पर ओपन हुआ है और ये पहुंचा कितने पर है, एक बजे खत्म हो गई मार्केट। अब एक डेढ़ बजे तक कोई फिर ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया जाता, जाने दीजिए। अब यहाँ पर भले ही लेवल हो, यहाँ हमसे हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर सकते अपना, समझ में आया ना क्या अभी हम लोगों ने क्या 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 चीज़ हम आपको समझाना चाह रहे हैं। मेरा लेवल कोई और स्टॉक ओपन कर, हम्म, तो फार्मा सेक्टर है, लीजिए आवरली पर आ गया। वॉल्यूम्स को हटाइए, वॉल्यूम स्ट्रक्चर्स फाइंड करने हैं हमें, नहीं नहीं ये भी नहीं, बहुत अच्छा सपोर्ट करेंगे आपके लिए, हम्म, ये भी नहीं, नहीं ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये रहे। <clears throat> कब मिले हैं हम लोगों को ये, twenty second of May, twenty second of May, one two three four, marking start, twenty second of, नहीं मालूम है कि प्राइस के अंदर की मूवमेंट क्या हुआ, प्राइस हमें नहीं मालूम है, लेकिन कुछ ना कुछ यहाँ पर जरूर हुआ। ये पूरा इंटरेस्ट हमने मार्क कर लिया ना, लगातार देखिए क्या हुआ। और अब ये लेवल मेरे लिए बन गया। आगे जब भी प्राइस हमारा हमारे इस लेवल पर आएगा ना, हमें इसको देखना होगा। जब भी प्राइस इस लेवल के बाद से तो मार्केट गिर ही गई है, लेकिन जिस दिन हमने मार्क किया है, जिस दिन ये फॉर्मेशन बनी है, उस दिन भी और उसके नेक्स्ट डे भी मार्केट हमारी हमारे इस लेवल पर है। यानी कि हम देख सकते हैं फोर्थ ऑफ मई और फिफ्थ ऑफ मई, इसको आप देख समझिए थोड़ा सा, मतलब जब हमने लेवल मार्क किया तो उसके बाद में फिफ्थ फोर्थ ऑफ मई को भी प्राइस हमारा हमारे उस लेवल पर आया है और फिफ्थ ऑफ मई को भी प्राइस हमारा उस लेवल पर है। एक्टिविटीज देखनी है, यहाँ से अपना हम लोग एक्शंस ले सकते हैं। जो भी करना है आपको, सेलिंग करनी, बाइंग करनी, कुछ भी करना है, सिंपली ये लेवल मेरे पास निकल के आया, हमारे लिए एक्शन का लेवल बन गया सिक्स फोर एट फाइव। कुछ भी करना है इस लेवल से करना है। डेट देख लेनी है, डेट क्या है हमारी, फोर्थ और फिफ्थ, फोर्थ में अच्छे कंफर्मेशन थी इसने एंट्री के, एक प्रॉपर आपको एंट्री मिली है यहाँ पर, बेरिश मूवमेंट है। अब यहाँ पर देखिए सिंपल सी जो चीज है जो कॉमन है, जो सभी लोग देखते हैं, पिन बार देख लीजिए, रिजेक्शन, रिजेक्शन के साथ एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया जाता है। बाकी यहाँ पर अच्छी सी फॉर्मेशन बनी ट्रेड एग्जीक्यूट करने। इसके अलावा पिन बार को हटाइए, यहाँ पर देखिए नेक्स्ट डे मार्केट हमारी हमारी बन रही ना, सिंपल सी एक मदर कैंडल बन रही है। जैसे ही प्राइस हमारे डाउन साइड की तरफ जाएगा हम ट्रेड एग्जीक्यूट, क्लियर है ना। ऐसे ही एक एक करके आप लोग को काम करना, क्योंकि ये एक स्टॉक की प्रैक्टिस भर का काम नहीं है, इसीलिए हम आपसे बोल रहे हैं पूरे वीक की प्रैक्टिस रखी रखनी पड़ेगी आपको इसके अंदर, और केवल एक दिन का काम नहीं है कि एक ही दिन में आपने पचास स्टॉक्स को देख लिया। हाँ, पूरे वीक, नेक्स्ट आने वाले पूरे वीक आपको ये चीजें देखनी पड़ेगी। लाइव मार्केट में जब प्राइस हमारा हमारे इस लेवल पर होगा तब हमें इसे देख वेट करेंगे सिक्स फोर एट फाइव तक प्राइस हमारा आए, यही मेरा डे टाइम फ्रेम का लेवल है। जैसे प्राइस हमारा इस लेवल पर होगा हम यहाँ से इसको क्लियर है। इतनी सी चीजें पूरे वीक आपको देखनी है। लोअर टाइम फ्रेम पर अब इसके आएगी कि जो एक्सरसाइजेज हैं लोअर टाइम फ्रेम पर हमें क्या करना है, ये कल के दिन हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। अभी जितनी भी चीज हमने आपको बताई है, कोई भी डाउट, कोई भी किसी भी तरह का कंफ्यूजन है तो आप लोग क्लियर कर सकते हैं। जो कॉन्सेप्ट हमें आज बताने थे मेरी तरफ से क्लियर होते हैं, कोई अगर डाउट है तो आप लोग क्लियर कर सकते हैं। हैंड रेज कर दीजिए अपने अगर कुछ इशू हो तो, कुछ क्वेश्चन हो। सूरज चार फॉर्मेशन बताई है ना, चार में से दो के एग्जाम्पल हमने आपको दे दिए हैं, बाकी की आप कोशिश करो, अगर आज पूरी रात का समय आपके पास है, कल पूरे दिन का। अगर भी कुछ इशू होता है ना तो कल की क्लास में बाकी की जो दो फॉर्मेशन बची हैं वो भी कल हम बता देंगे। We can take only one hour time frame. हाँ, सिर्फ वन आवर का टाइम फ्रेम लेंगे मिथुराम। और daily any other time frame can be no. अभी हमने बताया ना कि फिक्स करना होगा, आवरली टाइम फ्रेम को फिक्स करना है, लोअर टाइम फ्रेम पर आना है तो फाइव मिनट को फिक्स करना है। टाइम फ्रेम इंक्रीज कैसे करना है अभी इसके ऊपर डिस्कशन मत करो, क्योंकि इंक्रीज तो हमें करना ही, वन आवर के टाइम फ्रेम पर थोड़ी ना काम। कब कैसे क्या इंक्रीज होगा ये ये छोड़ दीजिए, ये मेरे ऊपर छोड़ दीजिए आप। अभी वन आवर का टाइम फ्रेम फिक्स करिए। संतोष माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
Good evening sir.
Good evening Santosh साहब, बोलिए।
हाँ सर, मैं बोल रहा हूँ सर कि volume तो सर गिरते हुए क्रम में चाहिए, तो उसमें रेड और ग्रीन का मतलब अ, इतना इम्पोर्टेंस क्यों, मतलब समझा नहीं ये चीज़ थोड़ा सा, क्योंकि volume में तो बायर शेयर्स दोनों, बायर्स और सेलर्स दोनों प्रेजेंट है ना।
हम्म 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 हम्म।
तो फिर जो गिरता हुआ क्रम में रहेगा बीच में, जैसे बीच में हमने फॉर्मेशन देखा तीन रेड था एक ग्रीन था, तो वो भी तो वन आवर की volume में ही है, तो फिर volume में तो बायर सेलर दोनों प्रेजेंट है, तो ग्रीन और रेड से क्या इतना इफेक्ट पड़ता है ऐसा?
हाँ fifty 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 fifty
Fifty fifty.
fifty fifty लेंगे। मतलब अब जो चीज आप बोल रहे हो ना कि एक तो ये हो गई volume, दो ये हो गई ना, इसके बाद में तीसरी ये हो गई और चौथी मेरी रेड कैंडल हो जाएगी।
Yes sir.
ठीक है, आपका कहना सही है, बट यहाँ पर मामला फिफ्टी फिफ्टी का नहीं है, ये फिफ्टी फिफ्टी हो गया मतलब बराबर।
हम्म ओके।
ये भी मेरा टू आवर्स से volume लगातार गिर रही है, यहाँ पर भी लगातार टू आवर्स से volume गिर रही है। यहाँ पर जो प्राइस हमारा क्लोज हुआ है ये डाउन से अप साइड की तरफ जाकर क्लोज हुआ है और यहाँ पर अप से डाउन साइड की तरफ क्लोज हुआ है।
हम्म ओके, मतलब क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है प्राइस का।
अब यही एग्जैक्ट उसी से हमारी volume का कलर डिसाइड होगा, तो इसीलिए दो और दो, या फिर नहीं तो चारों एक ही जैसी
ओके। हाँ हाँ। हाँ सर, हाँ सर, समझा सर, समझा। वो क्लोजिंग इंपॉर्टेंट है कि दो कैंडल में अप साइड क्लोजिंग हुआ है, दो कैंडल में डाउन साइड क्लोजिंग हुआ है, तो वो प्राइस हाँ इंपॉर्टेंट हो गया वो।
डाउन साइड की तरफ। एग्जैक्ट।
समझा सर, ठीक है sir, thank you sir.
Okay Suraj mic unmute कीजिए अपना। सूरज साहब माइक अनम्यूट कीजिए।
अ, हाँ सर आपने वो थर्ड सिनेरियो और जो फोर्थ सिनेरियो में कहा था कि इसमें हाई ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है लो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है थर्ड फोर्थ में तो उसमें थोड़ा ये कंफ्यूजन था कि थर्ड में हाई है या फिर लो है उतना कंफ्यूजन था।
हम्म हम्म हाँ हाँ मार्क आप दोनों ही करना, मार्क दोनों करना।
हाँ हाँ ठीक है।
आने वाले टाइम में जो सिलेबस की हम आपसे बात करें ना, उसमें थर्ड नंबर एक चैप्टर होगा। जब वो थर्ड नंबर चैप्टर देखोगे तो ये फॉर्मेशन आपको अल्ट्रा क्लियर हो। ये एक ऊपरी सतह है जो इस फॉर्मेशन की भी हमने आपको बताई है। थर्ड नंबर चैप्टर जब हम आपको पढ़ाएंगे तो उसमें सब कुछ क्लियर हो जाए।
हाँ।
अभी आप हाईलो दोनों मार्क करना।
ओके सर ठीक है अभी ये कौन सा फर्स्ट नंबर चल रहा है ना ये सर ये अ, ये अभी फर्स्ट नंबर चैप्टर चल रहा है या सेकंड?
सॉरी, अभी तो स्टार्ट ही नहीं हुआ है आपका चैप्टर ये।
ये सर लास्ट सेशन में नहीं था मैं इस वजह से।
हाँ ये अभी तो स्टार्ट ही नहीं हुआ है। मेन सिलेबस स्टार्ट करने से पहले की ये छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जो क्लियर होंगे आपके।
ठीक है sir thank you.
okay Arun, Arun साहब माइक अनम्यूट कीजिए।
हेलो।
अरुण जी बोलिए।
नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार।
सर जैसा कि अभी आपने डॉक्टर रेड्डी में volume की चार अ, मतलब यानी कि चार volume कैंडल्स आपने दिखाई थी, अगर सर उसी चार के आगे आपकी मतलब जो दूसरी फॉर्मेशन आपने बताई अगर वो बनती है तो उस केस में क्या करेंगे?
हम्म, हम्म।
और दूसरा सवाल, अगर नेक्स्ट डे मतलब यानी कि वही फॉर्मेशन दोबारा क्रिएट हो जाती है तो क्या करेंगे?
दोनों ही क्वेश्चंस के आंसर इजी हैं। अगर आपको कहीं भी अपनी फॉर्मेशंस के बाद जस्ट दूसरी फॉर्मेशन दिख रही हो तो उसको स्किप करिए,
और पहले वाले को स्किप कर दें।
स्किप कर दीजिए, हटा दीजिए, पूरी फॉर्मेशन स्किप कर दीजिए।
हाँ सर। हाँ सर, अभी आपने डॉक्टर रेड्डी में जो दिखाया था उसमें नेक्स्ट आपकी वो दूसरी दो ग्रीन थी, दो रेड थी सर।
रेड थी, हाँ, हम्म, तो उसको लिया, लेकिन इसके बाद में फिर से आपको सेम पैटर्न कंटिन्यू दिखता ना तो उसको हटाइए, उसको स्किप करिए, दूसरा चार्ट देखिए।
हाँ सर। Okay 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 sir.
दूसरा जो आपका क्वेश्चन है कि हम मार्क करके बैठे हुए हैं और सेम डे अगर यही फॉर्मेशन बन जाए, लेकिन सेम डे अगर यही फॉर्मेशन बनेगी तो चार घंटे लगेंगे आपको पता होने में।
नहीं sir, next day, next day भी अगर सेम फॉर्मेशन बन गई देन?
नेक्स्ट डे का मतलब अभी जो हम ये समझ रहे हैं कि आपने कल की मार्केट स्टार्ट होने से पहले मान लीजिए आज मार्किंग करके छोड़ दी, यही तो है ना कि आज आपने मार्क कर लिया, अब कल के दिन जब हम लोग देखेंगे मार्केट स्टार्ट हो रही है तो आप यही तो बोल रहे हो नेक्स्ट डे का मतलब कि जो कल भी अगर वही फॉर्मेशन हमको दिख जाए,
ओके सर। हाँ जी। हाँ जी सर, हाँ जी।
तो कल अगर कोई फॉर्मेशन बनेगी तो ये फॉर्मेशन बन बन करके हमें पता पता जब चलेगा तो चार घंटे हो चुके होंगे।
ओके सर।
चार घंटे का मतलब आधे से ज़्यादा मार्केट खत्म हो चुकी है। अब आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करने का मौका भी मिल चुका होगा, स्टॉप लॉस अगर मिलना होगा तो वो भी मिल गया होगा, टारगेट मिलना होगा तो वो भी मिल गया।
ठीक है, ठीक है।
ये तो कोई बड़ा इश्यू है नहीं। हाँ, अब नेक्स्ट डे के बाद में, क्योंकि अभी आपने नेक्स्ट डे के लिए जो क्वेश्चन आपने किया ना, इसमें आपके दो लेवल बन गए, एक तो सिक्स जीरो वन थ्री का एक ये लेवल बन गया, फाइव नाइन फोर एट का एक ये लेवल बन गया, और नेक्स्ट डे फिर से आपका एक लेवल बन गया।
हाँ जी। हाँ जी।
अब क्वेश्चन ये आता है इन दोनों में से हम लोग कौन सा लेवल है, है ना, इसमें से जिस भी लेवल की रेंज ज्यादा बड़ी होगी हम लोग उस लेवल को लेंगे।
हाँ जी। ओके।
समझ रहे हैं? ऐसा क्यों? क्योंकि ये लेवल मेरा छोटा है, इसकी रेंज छोटी, अगर इस रेंज का ब्रेकआउट भी अप साइड की तरफ हो जाता है तो six zero one three point six five ये एक ऐसी, ऐसा लेवल है, ऐसी रेंज है कि प्राइस को यहाँ से रिजेक्शन मिल सकता है।
अ,
समझ में आ रहा है ना?
ठीक है, हाँ जी, बिल्कुल।
है ना, मतलब अगर ये स्ट्रांग है, स्ट्रांग इसीलिए तो हमने इसको मार्क किया ना। अब यहाँ से अगर मेरा प्राइस अप साइड की तरफ निकलना, मतलब कि रेजिस्टेंस हम देख रहे हैं अप साइड की तरफ है, तो क्यों ना अगर हमें एग्जीक्यूशन करना हो तो सिक्स जीरो वन थ्री के ऊपर जाकर के करें। तो इसीलिए जिस लेवल की रेंज बड़ी होगी हम उसको रखें।
ठीक है sir, thank you.
Okay perfect. So I hope जो चीज़ें भी हमने बताई हैं ये क्लियर हुई होंगी। जो आज की क्लास इसको मे भी हो सकता है कि कल के दिन हम पब्लिश करें, और <clears throat> आप लोग इसको प्रैक्टिस करना। कोई डाउट होगा तो कल की क्लास में हम लोग इसको डिस्कशन करेंगे, कोई भी अगर क्वेश्चन होता है। और इसके अब आगे का जो चैप्टर होगा इसको कल के दिन हम लोग डिस्कशन करेंगे, मतलब आगे का भी चैप्टर कल के दिन डिस्कशन करेंगे लोअर टाइम फ्रेम का, और जो आपके क्वेश्चन आंसर होंगे उसको भी कल के दिन हम लेंगे। ठीक है, थैंक यू और गुड नाइट सभी लोग।